हेलो दोस्तों, नमस्कार। omy tech यूट्यूब चैनल के माध्यम से समस्त E P S ninety five pension भाई बंधु, आप सबका हमारे नए वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं, आज 10 अक्टूबर है और 10 अक्टूबर को ही E P S ninety five pension के लिए एक बड़ी बैठक का आयोजन किया गया है। हो सकता है कि बड़ी बैठक में E P S ninety five pension के लिए एक बड़े निर्णयों पे बात की जा सकती है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि किन किन बातों पे चर्चा किया जाएगा। तो जो पहला नंबर पे तीन महीने का एरियर है, उस पर E P S ninety five pension को जो तीन महीने का एरियर मिलना है कितना मिलेगा, उस पर चर्चा हो सकता है। दूसरे नंबर में मैं आपको बता दूं कि pension फंड पे भी बात फिर से हो सकता है, क्योंकि अगर नौ हज़ार पाँच सौ रुपये तक E P S ninety five pension को pension राशि अगर दी जाती है, नौ हज़ार पाँच सौ रुपये तक अगर pension मुहैया कराया जाएगा तो एक बड़ा जो है तो fund E P S ninety five pension के फिर से इकट्ठा करना पड़ेगा। दूसरा जो चाहे श्रम मंत्रालय की तरफ से हो चाहे वित्त मंत्रालय की तरफ से हो, ये बोला जा रहा है कि जो E P S ninety five pension की फाइल पे काम हो चुका है, यानी कि लगभग लगभग काम को कंप्लीट कर लिया गया है, उसका काम सच में क्या कंप्लीट हुआ है या नहीं, इस विषय पे बात होगा एक बार फिर से। चौथा नंबर पे होगा महंगाई भत्ता के अनुसार महंगाई भत्ता E P S ninety five pension को कितनी मिलेगी और सरकार के तर्क के अनुसार जो चार प्रतिशत तक E P S ninety five pension की महंगाई भत्ता में वृद्धि करने की बात हो रही, उसका भी कैबिनेट मंत्री में क्या सहमति होगी क्या नहीं, उसे भी कैबिनेट मंत्रालय में भेजा जाएगा। तो मुख्य रूप से इन चार बात जो E P S ninety five pension के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 10 अक्टूबर को होने वाली ये मीटिंग ही E P S ninety five pension के काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस 10 अक्टूबर की जो मीटिंग आज के डेट में अगर होती है, इस मीटिंग से संबंधित और भी आगे चल के जो भी अपडेट, बड़ी अपडेट सामने निकल के आएगी, उस अपडेट से हम आपको रूबरू कराएंगे ही। लेकिन ये भी बात है कि अगर 10 अक्टूबर को नौ हज़ार पाँच सौ रुपये तक pension में वृद्धि करने की बात मैं आपको बता रहा हूं कि नौ हज़ार पाँच सौ रुपये तक E P S ninety five pension की pension में वृद्धि करने की बात कही जा रही है। लेकिन ये अब मुझे भी मालूम है, आपको ही मालूम है कि E P S ninety five pension को जहां एक तरफ सरकारें तीन से पाँच हज़ार रुपये तक pension नहीं दे रहे हैं, सात हज़ार पाँच सौ रुपये pension नहीं दे रहे हैं, तो नौ हज़ार पाँच सौ रुपये तो बहुत बड़ी बात हो जाती है। लेकिन फिर भी कुछ संस्थाएं जो E P S ninety five pension की pension में नौ हज़ार पाँच सौ रुपये तक की pension में वृद्धि करने की बात कर रही हैं, उनमें भी कितने सच्चाई है। ठीक इसके विपरीत मैं आपको बता दूं कि कोश्यारी समिति हो गई, जो तो मजदूर संगठन हो गया, कांग्रेस कमेटी हो गई और संयुक्त भारत पक्ष, और भी बहुत सारी संस्थाएँ हैं जिनके माध्यम से E P S ninety five pension का महज जो pension राशि है, जैसे एन ए सी की टीम हो गई, सात हज़ार पाँच सौ से ऊपर आज तक नहीं गया है, सिर्फ एक संयुक्त भारत पक्ष को छोड़ के, क्योंकि संयुक्त भारत पक्ष ने ने नौ हज़ार पाँच सौ रुपये तक E P S ninety five pension की pension में वृद्धि को बात कही थी। हाँ, ये भी सत्य है, इसे झुटलाया नहीं जा सकता है कि E P S ninety five pensioners ने अपने जो तो ड्यूटी के दौरान जब वो काम करते अपने कार्य के दौरान उन्होंने E P S ninety five pensioners ने अपनी कंट्रीब्यूशन में पूरी तरीके से जो तो सहयोग दिया है, अपने pension राशि में वृद्धि करवाने के लिए पूरी तरीके से सहयोग दिया है कि आज भी वो पैसा जो तो उनका जमा हुआ है। तो उस पैसे के ही, उस पैसे को ही आधार बेस मान के कुल मिला के pension का जो प्रारूप होता है कि जो जो पहले की pension है उसका ठीक आधा। तो अगर पंद्रह हज़ार की हम बात करेंगे तो साढ़े सात हज़ार रुपये तो वैसे ही pension का आधा हो जाता है। एरिया जो इतने दिन से रुका हुआ है pension, इतने दिन से pension उन्हें मिल नहीं पाई है, तो भी बहुत तरह तरह के जो तार्किक तर्क हैं उन सारे तर्कों को इसमें मिला दिया गया है। समझने की कोशिश करिएगा, जैसे मान लीजिए कि पंद्रह हज़ार रुपये तक E P S ninety five pensioners का जो बेसिक सैलरी में जो तो पंद्रह हज़ार रुपये, तो उसका आधा साढ़े सात हज़ार रुपये जो तो उनकी pension. फिर इतने दिनों से pension उन्हें एक हज़ार रुपये, नौ सौ रुपये, पंद्रह सौ रुपये, बाईस सौ रुपये इस प्रकार की जो उन्हें pension मिल रही है, उस pension में जो उससे भी बढ़ा के जो तो ढाई ये उसमें बढ़ा के जो तो नौ हज़ार पाँच सौ रुपये तक मतलब उनको कर दिया जाए, कुछ इस प्रकार के। हो सकता है कि ये जो नौ हज़ार पाँच सौ रुपये हो इसमें महंगाई भत्ता को ऐड न किया गया हो, इसमें जो मेडिकल सुविधाएँ हैं उसको ऐड न किया गया हो, इसलिए नौ हज़ार पाँच सौ रुपये तक की बात कही जा रही है। अब इसमें कितनी प्रतिशत की सच्चाई है और इसका जो फैसला आज निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा, इससे भी हम आपको अपडेट कराएंगे। फिलहाल E P S ninety five pension के लिए ये बहुत बड़ा और बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है। दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल की घंटी को भी प्रेस कर लें और E P S ninety five pension की खबरों के साथ में जुड़े रहने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर कर दें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में और नए अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।